असलाम आलेकुम विर्चुल उनिवसिटी के फाइनल टर्म एक्जाम स्प्रिंग ट्वंटी ट्वंटी टू जो के इन्शालला सेवंटीन सेप्टेंबर से स्टार्ट हो रहे हैं तो अभी तक मिट्रम का रेजल्ट नहीं आया जबके फाइनल टर्म की डेशिट का लिंक पहले ही ओपन हो गया है ठीक है तो इस सवाले से स्टोरेंट्स बहुत परशान है क्योंकि उनको भी अपने मिट्रम की नंबर्स का ही नहीं पता तो फानल टर्म की प्रिप्रेशन भी उनको करनी पड़ रही है तो इसका क्या तरीके का रहे हैं आप दो हफते में कैसे त्यारी कर स सबसे पहला क्यों कि मिट्रम का रिजल्ट क्यों नहीं आया कुछ टेक्निकल इशुस की वजए से लावा और और ब्र यह प्यवजार्श पेपर ऑपकर जो पहले मिट्रम के वह पोस्पॉन हो गए थे पहले पहले पेपर से थीक है तो इसलिए हवाले से अभी रिजल्ट न आपका final term में count होगा जितने marks भी आप लेंगे वो 30% उसका बाद में marks का लेंगे वो आपके final में count होगा इसका तरीके कार यह है कि आप हर subject के head में click करें और उसके बाद में grading scheme पर जाएं वो आपको idea हो जाएगा कि mid term के कि इतने marks आपके count होंगे ठीक है question number two यह है कि इसकी जो preparations हम कैसे करें final term की preparation का यही तरीके कार है कि आपने handouts को ही prepare करना है और इसका जो syllabus है वो आपका mid term के बाद का जो आपको number 23 से 45 जो आपने mid term के बाद पढ़े हैं वो ही आपके final term में आएंगे अपने handouts को लाज़मी prepare करेंगे जो दो हफते इन में अपने कोशिच करें कि हर subject को individual time दें ठीक है handouts को एक मरतबा आप लाज़मी पढ़ें ऐसे student जो lecture नहीं attend कर सके किसी वज़ासे तो वो handouts को ही पढ़ें ताकि आपको उसकी समझ आ सके जो कोई concept नहीं समझाता उसको YouTube से सर्च कर लें ठीक है YouTube पे अकसर वीडियोज पढ़ी है अगर वहां से भी नहीं है आपको समझ आ रही तो Google कर लें ठीक है ताकि आप उस चीज को पढ़ सकें और अपने handouts को prepare करें पेपर आपका वहीं से आता है बहुत से students कम बक्त होने की वज़ा से pass papers को सिर्फ prepare गर्के चल जाते हैं और उनके बाद में जब वह paper नहीं आता तो वह प्रशान होते हैं कि यह क्या हुआ हमारा वह प्रेपर आया है ही नहीं जो हमने पास्ट पेपर में पड़ा था क्योंकि युनिवस्टी वालों को भी आइडिया है कि पास्ट पर से लोग तेरियर गयाते हैं इसलिए वो मिक्स पेपर देते हैं ठीक है वो आपके concept बेस पेपर देंगे उन्होंने आपको एक theory की समझ आनी चाहिए suppose करने कोई theory है जब तक आप उसकी समझ नहीं सकेंगे उसको तो उसको आप explain ही नहीं कर सकेंगे ठीक है कोई भी concept है जो आप जब उसको समझेंगे नहीं clear ही नहीं होगा तो question आप नहीं solve कर सकेंगे इसलिए past papers की तरफ मत जाएं past papers को तब prepare करें जब आपने त्यारी पूरी कर ली हो अच्छे numbers के लिए आप handouts और PPT slides को ही prepare करें ठीक है और उसके बाद में paper pattern यह होगा कि आपका 40 40 marks का जो आपका mcqs होंगे जबके 40 marks की ही आपके short questions and long questions होगे जिस तरह कि आप देखें पेपर आपका दो गेंटे का होगा ठीक है तो इसमें half जो आपके mcqs आएंगे और half आपका जो सब्जेक्टिव आएगा और अकसर लोग कह रहे थे कि final term में physical exams की जगह grand quiz होंगे तो यह बात सारी गलत है आपको इस ती से अंदादा लगा लेना चाहिए कि आपके जो final term की डेशिट जब आपने बना ली है it means कि आपके physical paper ही होंगे आपको physically जाके ही अप्टेंट करने होंगे और कोई question हो तो आप description box में दिएगे number मुझे से रापता कर सकते हैं hope for the best to all students Allah Hafiz